नमस्कार दर्शुकों मैं जितेंदर गुपता आप देख रहे हैं स्टार्ड सिटी न्यूस मैं इस वक्त मौझूद हूँ ओखला विधान सावा में हमारे साथ कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता हैं मौमद इर्फान बिट्टु जी मौमद जी आपका स्वागत है अर्फान बाई आपका जो राजनितिक सफर जो कॉंग्रस से जो जुड़ा वसर कब से और कितने वर्शुत देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता रहें चाहूंगा कि मेरे नाम मौमद इर्फान बिट्टु है और मैं शाहिन बाग बॉर्ड सफर बड़ा लंबा है और हम कॉंग्रेस पार्टी से जो है नस्याई के टाइम से जोड़े हूं है उसके बाद यूथ में हम रहे फिर हमने पार्टी में काम किया तो अभी तक जहां-जहां चुनाव होते हैं हम पार्टी जहां में बेशती है जो हमें कारे देती है वह हम ब करते हैं क्या लगता आपको दिल्ली में साथ सालों में दिल्ली का विकास को लेके बात करें क्या के डव्लमेंट हुआ है देखिए हमाही जो सरकार छी जब शीला जी मुख्यमंत्री थी उस टाइम में और इस टाइम में बड़ा फर्क देखिए यह सब जो है झूटे और ख आज तक यह देख लीजिए आप यहां से मुनरीका की तरफ चलेंगे तो फ्लाइओवर है वहां उसका जो साउंड प्रूफ वो शीटे लगी रहती हैं तो उन जो कॉंग्रेस ने बनाए थे उन फ्लाइओवर्स के भी मेंटेनेंस जो है वो आम आदमी पार्टी नहीं करा पा तो अब आप यह सोचिए कि जब वो मेंटेनेंस फ्लाइओवर्स के नहीं करा पा रही है तो वो क्या जो है दिल्ली का डवलाप्मेंट करेगी आप जब हम जैसे हमारे कुछ दोस्ते वो गल्फ कंट्री रहते थे तो गल्फ कंट्री में जब पूरा दिल्ली बदल रहा था तो जैसे दो साल में तीन साल में उनका दौरा हुआ कि चलो अपने वतन लोटते थे वो खाने कमाने के लिए वहां गए हुए थे बिचारे तो जब वो एयरपोर्ट उतरे और उन्होंने देखा दिल्ली तो पूरी दिल्ली चेंज हो चुकी थी मतलब आप समझ नहीं सकते क जो आम एक आदमी है वो इतना खुश था प्रुफलित था वो बड़ा जो सर खरोश के साथ कैसा था किया दिल्ली बेगदम चेंज कर दी शीला जी ने और आश्रम वाला जो फ्लाइओवर है वो आज जो बन रहा है उसका जो पीता कटे का वो भी शीला जी की दिन है और ऐस आज तक एक भी नया स्कूल नहीं बना है समझने हैं आपने ठीक है कहीं भी बनाए होंगे लेकिन अक्सरियत जो मायनिटी की जो पॉपुलेशन है वहां ना तो कोई आज तक कोई स्कूल मुझे बता दीजे शाहिन बाग में अब उलफदल में जाकिर नगर में कहीं नहीं और एक जो स्कूल हुआ करता था जो का बाई में वो भी तोड़के डाला हुआ है उसको भी जो है शिफ्ट कर दिया कहीं और वो भी आस तक नहीं बना है साथ साल हो चुके हैं साथ साल एक बड़ा लंबा वक्फा होता पूरे साथ साल में शीला जी ने जो है पूरी दिल्ल हुआ करता था गंदी बद्बू और यह सब होता था उसमें जब हमारे जनाब आसी मुहमद खान विधायक थे तो उन्होंने चालिस फिटा बनवाया और चालिस फिटा आज देख लीजिए तब के दौर में बना हुआ है आज तक उसका रिपेर तक नहीं हुआ है वो कहीं पानी भिपेरा रहता है और जबके यहाँ की जंता ने पिशली बार कांसलर का चुनाब हुआ था 2017 में तो यह कहा था कि विधायक भी जो है आमादमी पार्टी का है और counselor भी आमादमी पार्टी का होगा तो भी कास होगा समझ रहें तो मैं हमें यह पूछना चाहता हूँ जनता तो बिचारी देखिए भोली भाली है उसको तो बेखो बना लिया लेकिन आगे नहीं बना पाएंगे आप जो 2022 में चुनाव है आपका किस परकार का लोगों के बीच जन संपर्क है देखिए हमारा जो जन संपर्क है लोगों के बीच में हम लोगों के बीच जाते हैं उनकी क्या समस्या है उसको सुल्जाते हैं चाहे वो हमें अपने बजट से करनी हो अपने फंड से करनी हो हम अपने परसनल उससे करते लिए किसी को जो है कैसे मदद करनी है राशन दिलाना है वह बहुत सारी चीजे निकलने को तयार नहीं तो उस समय हम जो है लोगों के घर जा जा के सेनिटाइस कर रहे थे जब मजदूर इदर से उदर विचारे जा रहे थे परिशान थे तो उनको हम यहां से छोड़ने का कार और यहां से मजदूरों को हमने उनके स्थान पहोड़ा उनहें राशन उन्हें टिक्ट कराना उनके पैसे जिस पे नहीं है उसका इंतिजाम करना रहने की वेवस्था करना वो सब कराया उसके बाद जो है हमने मैंने तक्रीमन लगातार 86 दिन किया सेनेटाइजेशन अपनी पीट पे वो टांग करके और पूरी दिली परदेश कॉंग्रेस कमिटे नहीं किया जो है कोरोना के सिपाही करेंगे कोरोना की दुलाई का जो हमारा स्लोगन था उसके तैद हमने हर वाड में अपने सेनेटाइजेशन किया और जिस तरीके से भी हम अपने बाश्पार के कम से कम उनको यह होता था सेनेटाइज करते तो उनको एक वह मतलब मनौबल मिलता था कि हाँ ठीक है कि मतलब एक मनौबल जो जाकर का इंसान देता है उसे तो लड़ने की शमता और बढ़ जाती है तो बहुत सारे लोग ठीक हुए और आज मिलते हैं अच्छा मीशन दोयर बाई इस चुनावारा है सब्सक्राइब को लेकि बात कर लेते हैं, 15 साल दिल्ली में जैसे एमसीडी भाश्पा में हैं, काफी आमाधी पार्टी वे अपने वादे करके कि दिल्ली में इस बार मैजोटी सामाध में साल पार्टी केरी कि हम सरकार बनाने पर देशा हों आहते हनसे हैं तो कॉंगरेस के यह चैजेंटे चीक्डिया में और खालिट ने कितना काम पाया healthy प्हाइं टुद्जाद में लगीशन है कि बार देश को साल पीछे कर दिया है दो तो आप अपना नया बनाईए उसको जो भी है लेकिन कुछ नहीं बनाए ना जो है कोई पॉलिसीज हैं किसानों के लिए जो सिर्फ अडानी अम्वानी को ही दे रखा है कि सब कुछ वही करेंगे बाकि किसान जाएगा तो आप जो किसान इतने दिन से धरने पर है आप उनकी वांगे क्यों नहीं क्या मतलब क्यों जिद है वह तो देशी देश ने आपको पनाया तो जो भी कानून में उसको संशोदन करके खतम करें लखेंबूर में जो गटना हुई था किसान को देखिए ये तो जो है सत्ता में चूर है बिलकुल एकदम जो महां के ग्रहमा राज ग्रहमंत्री हैं वो बिलकुल सत्ता में चूर है हफता बार उने शपत लिया नहीं हुआ और उन्होंने जो है देखिए कैसे बैचारे जो किसान हैं उनको रौंद करके कैसे गाड़िया निकल जाती है और आज तक यह लिए इतना कॉंग्रेस ने संगर्श किया है और कॉंग्रेस नहीं किसानों की आवाज उठाई है प्रियंका जी जब गई तो उनको जो है बगे परिवार से मिलने जा रही है तो तो कोई गुना नहीं है हमारा कानून जो कहता है कानून के खिलाफ थोड़ी जा रहे हैं हम तो कानून के तहती जा रहे हैं किसी का अगर कुछ हो जाता है को इस ट्रेसडी हो जाती है तो उसके परिवार से कोई मिलने जा रहा है वो कोई का बरखास्त किया जाए अच्छा आज का सब्सक्राइब कोई काम ही नहीं होगा देश कहीं जो है दूसरा कोई resources नहीं होंगे दूसरे resources नहीं होंगे तो सिर्फ तेल से चलेगा समझ रहें नहीं तो सिर्फ तेल से के चलना है सारे बाइख जो आए थे हमारे वह तो बीजेपी की बात होगी अब हम दिल्ली स्टेट में अगर केजरी वाल की बात करें तो उन्हों ने कहता कि हम भी आई फदल एक सो दो वाड है और मैं यहां से तयारी कर रहा हूं और काफी समय से लगा हुआ हूँ और मैं यहां का लोकल हूँ मेरा अपना मदर वाड है यह और यहीं से अगर पार्टी मुझे टिकेट देती है तो मैं इंशालला जो है पार्टी की जोली में यह सीट निकाल करके परफॉर्मेंस रहेगी सार आमादमी पार्टी पीजेपी के सामने अपके टकर नहीं देखिए हमारे यहां बीजेपी का तो कोई सीन नहीं है इस सीट पर और आमादमी पार्टी को जो है जो इंशालला हम शिकर्स देंगे और जनता जो है उसके पूरे खलाफ है और इनों में जो आमादमी पार्टी का जो एजेंटा था जो घोशना पतर था कांसलर चुनाम में उनका यह था कि सबसे पहले हम जो है यहां कूडे का डंपियार्ट बनवाएंगे तो पहला ही उनका जो मनिफेस्टों में वह जेंटा था तो वही पूरा नहीं हुआ है अभी तक दे हैं बीमारी का सामना करना पड़ता है टेंगों की महामारी दिली में फैल रही है समझ रहे हैं उस पर कोई रोख थाम निये ना कोई फॉगिंग है ना कुछ है सिर्फ रामभरो से चल रहा है और यह जैसे चलेगा वैसे ही जनता इनको चलाएगी है और कुछ कहना जाएंग कि आप जो है आते रहें और स्टार सिटी जो है बहुत तरक्की करें आगे चल करके यही मेरी जो है आप से उपर वाले से दुआ है और आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि अधर नहीं है तो यह मारे सीधी बात मोहमद इरुफान बिट्टु जिसे स्टार सिटी के साथ मैं जिते अंदर गुपता हूं